नमस्कार दोस्तों, स्टॉक मार्केट स्टडीज़ में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ एक दिग्गज स्टील कंपनी के बारे में, मतलब स्टील मैन्युफैक्चरिंग करने वाला कंपनी के बारे में। तो जितने सारे स्टील कंपनी है उनमें तो मैं हमेशा वीडियो बनाते ही रहता हूँ, और जो मेरा सबसे पसंदीदा स्टील है टाटा स्टील, Jindal Steel, अब JSW Steel इस कंपनी को आप बोल सकते हैं, और अपोलो स्टील भी मुझे बहुत शानदार लगता है। तो और एक स्टील कंपनी है जो है स्टील अथॉरिटी इंडिया लिमिटेड। तो स्टील अथॉरिटी मतलब सेल, जो स्टील अथॉरिटी इंडिया लिमिटेड है वो देखा जाए एक गवर्नमेंट कंपनी है। तो इस कंपनी के ऊपर दिग्गज इन्वेस्टर राकेश झुंझुनवा झुंझुनवाला जी अभी फिलहाल के जो करंट सिनेरियो है, मतलब जो क्वार्टर थ्री का रिजल्ट पब्लिश होने के बाद इसमें कितना परसेंटेज अभी उनका यहाँ पे बने हुए हैं, मतलब अभी कितना परसेंटेज उनके पास है, वो डिटेल्स यहाँ पे दिखाने वाला हूँ। और इस स्टॉक के बारे में बहुत सारे इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आपको दिखाने वाला हूँ। और एक चीज़ मैं सबसे पहले बता दूँ, मैं इस कंपनी का टेक्निकल चार्ट पैटर्न भी आपको दिखाने वाला हूँ, क्योंकि कौन सा लेवल ब्रेक होने के बाद आपको एक अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिल सकता है। तो वीडियो को पूरा देखना, बहुत कुछ यहाँ पे सीखने को जानने को मौका मिलेगा। और अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको daily basis stock market information and update चाहिए तो इस चैनल में बने रहिए। तो चलो फटाफट देख लेते हैं आज के स्टॉक के बारे में। सबसे पहले बता दूं, राकेश झुनझुनवाला जी, आप, आप इनको तो कौन नहीं जानता, इंडिया का बुक बिल मतलब माफ़ी चाहता हूँ, बिग बुल भी कहा जाता है और इंडिया का वॉरेन बफेट भी कहा जाता है। तो इन्होंने स्टॉक मार्केट से ही सबसे ज़्यादा पैसा कमाया। इंडिया में जितने सारे इन्वेस्टर हैं उनमें से देखा जाए इंडिविजुअली सबसे ज़्यादा पैसा कमाया स्टॉक मार्केट से राकेश झुनझुनवाला जी। हाँ, ये एक डिस्क्लेमर भी आपको देना चाहता हूँ, क्या उनको लॉस नहीं होता? उनका भी बहुत सारे कंपनीज में लॉस हुआ है और बहुत सारे कम, कम कंपनी में उसका प्रॉफिट हुआ है, और उस कुने चुने कम कंपनी ही इतना प्रॉफिट दिया जो इसका लॉस हुआ वो लॉस को रिकवरी करके भी अभी इसका बहुत ज़्यादा खुद का मतलब प्रॉपर्टी बन चुके हैं। तो इस इन्होंने खुद इस कंपनी के ऊपर इन्वेस्ट करके रखा है, क्योंकि उनका कहना है कि आप, आप स्टॉक मार्केट के इंडस्ट्रीज़ में काम करना चाहते हैं तो आपको पेशेंस होना चाहिए। कोई भी स्टॉक खरीदारी के बाद आप जल्दबाजी से उसको बेच देते हैं, उसको आप अलग स्ट्रेटजी फॉलो करके इन्वेस्ट करिए, तभी आपको फ़ायदा मिलेगा। तो कौन सा स्ट्रेटजी है, कौन सा लेवल है, उसके बारे में तो ज़रूर बात करूंगा। और इन्होंने इस कंपनी के ऊपर मतलब steel authority of India limited, तो इसके ऊपर कितना निवेश करके रखा है अभी फिलहाल के सिनेरियो में, लास्ट क्वार्टर एंडिंग होने के बाद उन्होंने कितना शेयर बेचा है और अभी कितना शेयर है उसके बारे में जरूर बताऊंगा। तो वीडियो को लास्ट तक देखिए, एक एक करके आपको सारे डिटेल्स क्लियर हो जाएगा। तो चलो सबसे पहले देख लेते हैं उनका हिस्सेदारी कितना है। तो यहाँ पे मैं स्कैनर के वेबसाइट के ऊपर आ चुका हूँ, आप खुद भी इस साइट में जाकर विजिट करके देख सकते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हो प्रोमोटर के पास कितना है, 75% होल्डिंग था, अभी 65% होल्डिंग है। उसके बाद एफ I S के पास कितना था, 4% था, अभी भी 4.41% होल्डिंग है।
डीआईएस के पास कितना था? 14.90 था, अभी 10.51 हो चुके हैं। गवर्नमेंट के पास कितना था? 0.05 था, अभी फिलहाल के लिए 0.08 बन चुके हैं। और बाकी माल किसने उठाया? पब्लिक ने, क्योंकि पब्लिक को लगता है इस टाइप कंपनी इसको ज़बरदस्त रिटर्न दे चुक दे सकते हैं। हाँ, मैं जरूर कहूँगा पब्लिक के अंदर ही आपको राकेश जी भी देखने को मिलेगा, क्योंकि देखिए उन्होंने उन मतलब वो कोई इन्वेस्टर नहीं है, वो एक्चुअली इंडिविजुअली इन्वेस्टर है, तो कोई इंस्टीट्यूशन नहीं है, तो वो भी पब्लिक के अंदर ही पड़ते हैं। तो आप आपको मैं ज़रूर एक डिस्क्लेमर यहाँ पे देना चाहता हूँ। देखिए उनका जो स्टॉक में निवेश करने का जो प्रोसीजर है वो शॉर्ट टर्म के लिए है, मतलब वो स्विंग ट्रेडिंग खेलते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए नहीं। मान के चलिए वो दो तीन चार एक साल दो साल के लिए ही निवेश करते हैं। अगर उसको प्रॉफिट निक, निकल चुके हैं और उसको लगता है फ्यूचर में इस कंपनी में का जो ग्रोथ था वो अभी फिलहाल के लिए थोड़ा सा ग्रोथ कम हो सकते हैं, तो इतना एनालिसिस उन्होंने करते हैं, उसके बाद उसके ऊपर निवेश करते हैं, तो वो स्टॉक से निकल जाता है। तो किस तरीके किस तरीके से इन्वेस्ट किया था और किस तरीके से स्टॉक से निकल गया वो भी देख लीजिए। यहाँ पे देखिए पब्लिक में जब क्लिक करता हूँ तो राकेश झुनझुनवाला जी का ही नाम आता है। तो देखिए जून क्वार्टर में उन्होंने खरीदारी कर, करके रखे थे कितना 1.39, और सितंबर में हिस्सेदारी बढ़ा चुके थे 1.76, और दिसंबर क्वार्टर में क्या हुआ 1.09% अभी तक होल्डिंग है। मतलब देखा जाए तो करीबन सिक्सटी परसेंट से भी ज़्यादा, सिक्सटी परसेंट से भी ज़्यादा, सॉरी पॉइंट सिक्सटी परसेंट से भी ज़्यादा होल्डिंग उन्होंने निकाल लिया है। देखिए पॉइंट सिक्सटी देखकर आपको बहुत कम लगेगा, बहुत बड़ा अमाउंट होते हैं, बहुत बड़ा इन्वेस्ट होते हैं। तो कितना इन्वेस्ट है आप वन परसेंट से ज़्यादा जिस कोई भी इंडिविजुअली इन्वेस्टर इन्वेस्ट करते हैं कोई भी स्टॉक में, उसका नाम पब्लिक के रेंज में आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पे मुझे लगता है राकेश जी थोड़ा-थोड़ा करके माल बेचेंगे, उसको प्रॉफिट अच्छा खासा मिल ही गया होगा, क्योंकि वो बहुत लो लेवल में इसको बाई करके रखा था। जब उन्होंने बाई किया था उसके ऊपर मैं वीडियो बना के दिया था आपको, तभी मैं बताया था कि इस कंपनी का अप मूवमेंट होने का जो कारण है, उन्होंने जो बताया है वो जो कारण है एक्चुअली स्टील सेक्टर भागेगा, क्योंकि सीमेंट सेक्टर जिस तरीके से भाग रहा है और इंफ्रास्ट्रक्चर जिस तरीके से धीर मतलब तेजी से ग्रोथ हो रहा है इंडिया का, और गवर्नमेंट भी देखिए इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर ही ज़्यादा ध्यान दिया है, तो मुझे लगता है स्टील सेक्टर भी भागेगा। तो इसलिए देखिए Tata steel, JSW steel, Jindal steel budget के बाद ही किस तरीके से तेजी देखने को मिला। आज मतलब पिछले दिनों में भी टाटा स्टील में तो बहुत रिकॉर्ड तोड़ अच्छा खासा तेजी देखने को मिला। तो देखिए मैं यहाँ पे टाटा स्टील के बारे में बात नहीं कर रहा हूँ, मैं यहाँ पे steel authority of India limited के बारे में बात कर रहा हूँ। तो कंपनी का किस तरीके से परफॉर्मेंस हुआ इस क्वार्टर में, किस तरीके से रिजल्ट किया, वो भी थोड़ा सा अंदाजा आपको दे देता हूँ। तो चलो यहाँ पर रिजल्ट के ऊपर आ चुका हूँ।
तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कंपनी कौन सा है, steel authority of India limited. तो यहाँ पे जो फिगर है, कंपनी ने जो रिजल्ट किया वो करोड़ों में है, तो आपको देखने के अच्छा लगेगा। तो किस तरीके से रिजल्ट किया वो देख लीजिए। 25,400 पिछले क्वार्टर में था 27,057, पिछले सालों में था 20,049। तो कंपनी का इनकम पिछले क्वार्टर के तुलना से थोड़ा सा कम हुआ, मगर पिछले सालों की तुलना से करीबन 5,000 करोड़ बढ़, बढ़ चुके हैं। मतलब वाई ऑफ मतलब ईयर ऑफ ईयर बेसिस अच्छा खासा परफॉर्मेंस हुआ। और उसके बाद एक्सपेंस के बारे, तो एक्सपेंस देखिए 23,000 उस पिछले क्वार्टर में था 21,000, पिछले साल में था 16,000। और कंपनी की उसके बाद देखिए कितना करंट जो मतलब जो टैक्सेस है उसको पे किया। टैक्सेस पे करने के बाद कंपनी के हाथ में आया प्रॉफिट 1443, पिछले क्वार्टर में था 4300, पिछले साल में था 1283। इसका मतलब कंपनी का जो अर्निंग है वो शानदार और ज़बरदस्त यहाँ पे देखने को मिला, क्योंकि चार हज़ार तीन सौ करोड़ का प्रॉफिट था पिछले क्वार्टर में, बहुत अच्छा खासा प्रॉफिट था, मगर इस क्वार्टर में उतना अच्छा खासा प्रॉफिट नहीं देखने को मिला। 1443 करोड़ प्रॉफिट बन चुके हैं। हाँ, प्रॉफिट तो जरूर किया, मगर उस तरीके से प्रॉफिट नहीं हुआ जो पिछले क्वार्टर में हुआ था। हाँ, पिछले सालों के कंपैरिजन में थोड़ा सा प्रॉफिट ग्रोथ हुआ, 200 करोड़ अब बोल सकते हो 200 करोड़ का प्रॉफिट ज़्यादा हुआ। तो कंपनी का अर्निंग पर शेयर देख लीजिए 3.49, पिछले क्वार्टर में था 10.42, पिछले सालों में था 3.11। तो अर्निंग पर शेयर पिछले क्वार्टर के तुलना से तीन गुना कम मुझे देखने को कम देखने को मिला है। तो क्या कंपनी खराब हो गया? इस तरीके से कुछ परफॉर्मेंस नहीं बोलूँगा, क्योंकि कंपनी खराब नहीं है, कंपनी ज़बरदस्त कंपनी है। 42,000 करोड़ का मार्केट कैपिटलाइजेशन है। और एक चीज़, कंपनी इंडिया का थर्ड नंबर रैंकिंग में आते हैं स्टील सेक्टर के इंडस्ट्रीज में। जितने सारे मेटल सेक्टर है, जितने सारे स्टील सेक्टर है, उनमें से थर्ड नंबर रैंकिंग में है, क्योंकि JSW स्टील नंबर वन है, क्योंकि इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन एक लाख करोड़ से भी ज़्यादा है। उसके बाद टाटा स्टील है, इसका भी मार्केट कैपिटलाइजेशन एक लाख करोड़ से भी ज़्यादा है। और उसके बाद जो कंपनी आते हैं वो है सेल, तो 42,000 करोड़ इसका मार्केट कैपिटलाइजेशन है। देखिए कंपनी कोई ख़राब नहीं है, क्योंकि कंपनी का परफॉर्मेंस भी ज़बरदस्त है। सिर्फ एक ही कंडीशन है, कंपनी गवर्नमेंट है, तो इसमें आपको उतना तेज़ी देखने को नहीं मिलेगा जितना तेज़ी आपको देखना चाहिए। तो देखिए कंपनी का परफॉर्मेंस आपको सिर्फ मैं कर्जे के बारे में बात करूंगा। कंपनी का डेप्थ है 24,000 करोड़ और कंपनी का डेप्थ ऑफ इक्विटी 0.47 करोड़, मतलब कंपनी का डेप्थ ऑफ इक्विटी भी उतना ज़्यादा यहाँ पे नहीं है। तो कंपनी का हाथ में जो प्रॉफिट आता है, कैश जो है वो शानदार है, 19,000 करोड़ से भी ज़्यादा। कंपनी का एनुअल इनकम 4,000 करोड़ से भी ज़्यादा। तो अच्छा खासा परफॉर्मेंस है, प्रोमोटर के पास होल्डिंग भी ज़बरदस्त है और कंपनी का अर्निंग बस अर्निंग पर शेयर भी शानदार है। थर्टी टू रुपीज़ अर्निंग दे रहा है, एक सौ दो रुपये का शेयर में थर्टी टू रुपीज़ अर्निंग मतलब बहुत अच्छा खासा अर्निंग है। तो कंपनी आपको किस तरीके से रिटर्न दिया वो भी देखना चाहिए। हाँ, 10 साल में आपको ऑब्वियसली नेगेटिव रिटर्न मिला, मगर 5 साल में 10%, 3 साल में 29% और 1 साल में तो गजब हो गया, 52% का रिटर्न दिया। गवर्नमेंट कंपनी में आपको इस तरीके से रिटर्न मिलना कोई आम बात नहीं है, कोई छोटा-मोटा बात नहीं है। तो इस कंपनी के ऊपर आपको जरूर फोकस होना चाहिए, क्योंकि कंपनी कोई ख़राब नहीं है, सिर्फ गवर्नमेंट है, गवर्नमेंट कंपनी है, तो इसलिए मैं इस कंपनी के ऊपर ज़्यादा निवेश करने के लिए नहीं कहूँगा। आप छोटा-मोटा निवेश करिए, फिर भी देखिए आपका फंड है, आपका पैसा है, आप चाहेंगे तो ज़्यादा निवेश कर सकते हैं। उससे पहले आप स्टडी कर लीजिए इस कंपनी के ऊपर, उसके बाद निवेश करने के लिए सोचिए। तो यहाँ पे देखिए कंपनी का, अ, जो साल भर की क्वार्ट मतलब क्वार्टर बेसिस का आपका यहाँ पे डिविडेंड देख लीजिए, कितना शानदार कंपनी डिविडेंड देते आया है। तो 2020-21 में इतना 3 बार डिविडेंड दे चुके हैं, मगर 20 में नहीं दिया, 19 में दिया था और 15 में दिया था, और भी पिछले सालों में दिया था, मगर 2020 में आपको कोई भी डिविडेंड नहीं देखने को मिला, क्योंकि 2020 में उतना खा-, अच्छा खासा परफॉर्मेंस कंपनी नहीं किया था। कंपनी ल-, और यहाँ पे देखा जाए तो कंपनी परफॉर्मेंस उतना खा-, अच्छा भी नहीं था। तो कंपनी के टेक्निकल चार्ट पैटर्न के बारे में बात करूँ, देखिए यहाँ पे मैं एक ट्रेंड लाइन ड्रैग करके रखा हूँ। देखिए इस ट्रेंड लाइन को आपको सीखना है, जानना है तो आप, अ, टेक्निकल एनालिसिस को, मतलब कर, कर सकते हैं। और मैं यही कहूँगा आप इंटरडे लेवल में काम करते हैं तो आपको, अ, नीचे लिंक दिया गया है, सारे के सारे लिंक में आप फॉलो कर सकते हैं। आपको, अ, Nifty, bank Nifty, stock, future options सारे के सारे कॉल्स आपको वहाँ से मिलता रहेंगे। तो यहाँ पे देखिए एक मैं ट्रेंड लाइन ड्रैग करके रखा, यहाँ पे जो पैटर्न बन रहा है वो फ्लैग एंड पूल का, मतलब यहाँ पे, यहाँ पे जो पैटर्न है एक्चुअली इसको फ्लैग बोलते हैं और इसको पूल बोलते हैं। तो फ्लैग एंड पूल, जब इस फ्लैग का जो लेवल है इस लेवल को ब्रेक कर कर अगर ऊपर क्लोजिंग देते हैं, मान के चलिए इस तरीके से कुछ क्लोजिंग होते हैं, तो आपको एक अच्छा खासा अप लेवल मूवमेंट देखने को मिलेगा। और टॉप लेवल अगर ब्रेक करता है तो बहुत बढ़िया एक आपको लेवल देखने को मिलेगा। तो मुझे लगता है ये फ्लैग एंड लेवल, अ, और भी छोटा होता जाएगा और जब इसका ब्रेक करेगा, हाँ किसी भी रेंज ब्रेक कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे 3 बार यहाँ पे सपोर्ट लिया, एक चार बार, 1 2 3 4, इस 4 बार सपोर्ट लिया मतलब कंपनी डाउनफॉल में नहीं है, कंपनी अप ट्रेंड में ही है, थोड़ा सा यहाँ पे कंसोलिडेट कर रहे हैं। तो मुझे लगता है इस लेवल को ब्रेक करने के बाद आपको अप मूवमेंट देखने को मिलेगा। तो आशा करता हूँ सारी जानकारी आपको मिल चुका है। तो मेरे वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, दोस्तों के साथ शेयर करना और इस चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मिलते हैं नया स्टॉक लेके, तब तक के लिए अच्छा रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।